हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं स्वाति आपके साथ और चलिए आज हम वीडियो करने वाले हैं द वर्ल्ड द सॉरी मैं फिर से आपको बता देती हूँ, मैं फिर से पढ़ती हूँ the most biggest mosque in the world. तो चलिए आज हम mosque मतलब मस्जिद और मस्जिद सबसे ज़्यादा बड़ी मस्जिद है कौन इन द वर्ल्ड, मतलब पूरे वर्ल्ड में कौन कौन सी ऐसी मस्जिदें हैं जो पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ी है। तो मुझे भी देखना, मतलब आज मैं पहली बार देख रही हूँ ये मस्जिद कितनी बड़ी बड़ी है और पूरे दुनिया में कहाँ कहाँ पर है और कितनी बड़ी है और कितनी सुंदर है ये मस्जिद है। तो हम ये देखना पसंद करेंगे। आप भी मेरे साथ वीडियो में बने रहिए और एंड तक ये वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि मुझे भी नई नई चीज़ें देखना बहुत ज़्यादा पसंद है और इतनी इंटरेस्टिंग चीज़ें कि चीज़ नहीं, ये भगवान का मंदिर जैसा है, मस्जिद मंदिर ऐसा है। तो ये देखना मुझे ज़्यादा पसंद है और आपको भी पसंद होगा। तो चलिए देखते हैं कितनी ज़्यादा mosque इन द वर्ल्ड, पूरी वर्ल्ड की सबसे बड़ी वर्ल्ड में mosque हम देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स।
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, मस्जिदों से ज़्यादा खूबसूरत और पुरसकून जगह और क्या हो सकती है। यहाँ हम अल्लाह ताला की इबादत के लिए जाते हैं। आपने अपनी लाइफ में बहुत सी खूबसूरत मसाजिद देखी होंगी, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में मौजूद 10 सबसे बड़ी मस्जिदों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। सब्सक्राइब करें हैदर टीवी को और बेल आइकन को दबाएं इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
और इनका चैनल को भी देखना और सब्सक्राइब भी करना इनके चैनल।
नंबर 10, बैतुल मुकर्रम। बैतुल मुकर्रम बांग्लादेश की नेशनल मस्जिद है। ये वहाँ के कैपिटल ढाका में मौजूद है। इस मस्जिद को 1968 में बनाया गया था। ये दुनिया की 10वीं सबसे बड़ी मस्जिद है जिसमें 30,000 लोग नमाज पढ़ सकते हैं। इस मस्जिद की ऊंचाई 99 फुट है। रमज़ान में ज़्यादा रश होने की वजह से बांग्लादेश की गवर्नमेंट ने इसको एक्सटेंड कर दिया है, जिससे इसमें 40,000 मुसलमान नमाज पढ़ सकते हैं। नंबर 9, जामा मस्जिद। ये मस्जिद इंडिया के शहर दिल्ली में मौजूद है। इस मस्जिद को मुग़ल सल्तनत के बादशाह शाहजहां ने बनवाया था। इस मस्जिद को सन 1656 में बनाया गया था। इस वक्त इस मस्जिद को बनाने में 10 लाख रुपए का खर्चा आया था। इसको मार्बल और सुर्ख रेत के पत्थरों से बनाया गया था। इसके 3 बड़े दरवाजे और 4 बड़े मीनार हैं जिनकी ऊंचाई 40 मीटर है। इस मस्जिद के सिर्फ बाहर के हिस्से में ही 25,000 लोग नमाज पढ़ सकते हैं। नंबर 8, शेख जाहिद मस्जिद। शेख जाहिद मस्जिद यूएई के कैपिटल अबू धाबी में वाक़ है। ये मस्जिद 2007 में बनकर तैयार हुई थी और इसे बनाने में 545 मिलियन डॉलर का खर्चा आया। इसमें 41,000 से ज़्यादा लोग नमाज पढ़ सकते हैं। ये मस्जिद निहायत खूबसूरत डेकोरेट की गई है।
इस मस्जिद के चार बड़े मीनार हैं और हर मीनार का साइज़ तीन सौ इक्यावन फुट है। ये मस्जिद 30 एकड़ पर फैली हुई है। इसके खूबसूरत डिज़ाइन की वजह से हर साल दुनिया भर से लाखों लोग इसे देखने के लिए आते हैं। नंबर सेवन, बादशाही मस्जिद। बादशाही मस्जिद लाहौर में वाक़ है। ये पाकिस्तान की कदीम तरीन मसाजिद में से एक है, जिसे मुग़ल दौर में बनाया गया था। इस मस्जिद को सन सोलह सौ तिहत्तर में औरंगज़ेब ने बनाया था। इस मस्जिद में चार बड़े और चार छोटे मीनार हैं। इस मस्जिद का इंटीरियर इतना खूबसूरत है कि इसे देखने के लिए लोग दुनिया भर से आते हैं। इस मस्जिद के अंदर छप्पन हज़ार लोग नमाज़ पढ़ सकते हैं। बादशाही mosque पाकिस्तान की दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद है। नंबर सिक्स, फैसल मस्जिद। फैसल मस्जिद पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में वाक़ है। ये पाकिस्तान के सबसे बड़े टूरिस्ट डेस्टिनेशंस में से एक है। इस मस्जिद को उन्नीस सौ सतासी में सऊदी किंग शेख फैसल ने बनाया था। इसको बनाने पर 120 मिलियन डॉलर्स का खर्चा आया। ये साउथ एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद है। इस मस्जिद के चार बड़े मीनार हैं और हर मीनार की ऊंचाई 300 फुट है। फैसल मस्जिद इतनी बड़ी है कि इसके अंदरूनी और बैरूनी हिस्से में कुल तीन लाख लोग नमाज पढ़ सकते हैं। नंबर फाइव, हसन अलसानी मस्जिद। ये मस्जिद मोरक्को के शहर कासाब्लांका में मौजूद है। ये बर्राज़म अफ्रीका की सबसे बड़ी मस्जिद है। इस मस्जिद का मीनार दुनिया का सबसे बड़ा मीनार है, जिसकी ऊंचाई तकरीबन 690 फुट है। ये मस्जिद 1993 में बनकर कंप्लीट हुई थी और इसे बनाने में तकरीबन 700 मिलियन डॉलर्स का खर्चा आया। इस मस्जिद में एक लाख पाँच हज़ार लोग नमाज पढ़ सकते हैं। नंबर फोर, मस्जिद इस्तकलाल। ये मस्जिद इंडोनेशिया के शहर जकार्ता में वाक़ है। ये साउथ ईस्ट एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद है। ये मस्जिद उन्नीस सौ अठहत्तर में बनाई गई थी और इसे बनाने पर 12 मिलियन डॉलर्स का खर्चा आया था। इस मस्जिद के दो बड़े मीनार हैं जिनकी ऊंचाई 148 फुट है। अमेरिका के साबका सदर बिल क्लिंटन और बराक ओबामा इस मस्जिद में विजिट कर चुके हैं। इसके अंदर दो लाख से ज़्यादा लोग नमाज पढ़ सकते हैं। नंबर थ्री, हरम इमाम रज़ा। ये ईरान की सबसे बड़ी मस्जिद है। इसे सन 818 में बनाया गया था। ये एरिया के हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद है। हर साल तकरीबन डेढ़ करोड़ लोग हज़ार पर आते हैं। इस मस्जिद के टोटल आठ मीनार हैं और इसमें छः लाख से ज़्यादा लोग नमाज पढ़ सकते हैं। नंबर टू, मस्जिद नबवी। इस मस्जिद को हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में हिजरत के बाद अपने दस्ते मुबारक से तामीर किया था। ये दुनिया का दूसरा सबसे बाबरकत मकाम है। इस मस्जिद की डेवलपमेंट हर दौर में होती रही है। हर साल करोड़ों लोग मस्जिद नबवी की ज़ियारत के लिए आते हैं। इस मस्जिद में दस लाख लोग नमाज पढ़ सकते हैं। मस्जिद नबवी हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आरामगाह और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद है।
नंबर वन, मस्जिद अल हरम। मस्जिद अल हरम अल्लाह ताला का घर और दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद है। ये इस दुनिया का सबसे बाबरकत मकाम है। इसकी तामीर अल्लाह के खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने की थी। अब इसका रकबा इतना वसी हो चुका है कि ये दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद बन चुकी है। यहाँ हर साल करोड़ों लोग हज और उम्रे के लिए आते हैं। हज के मौके पर मस्जिद अल हरम में 40 लाख लोग नमाज़ पढ़ सकते हैं। दोस्तों, मेरे अपने सब व्यूअर्स के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला हमें मस्जिद नबवी और मस्जिद हरम की ज़ियारत नसीब फरमाए, आमीन। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।
माशाल्लाह, इतनी मस्जिदें तो मैंने मतलब आज ही पहली बार देखी है, क्योंकि आ, मेरा इतना ऐसा नहीं हुआ कि मैं अभी अभी तक मस्जिद में मैंने नज़दीक से मस्जिद को मैंने नहीं देखा है। अभी देखा तो क्या बात है, इतनी बड़ी मस्जिदें हैं और टेन मस्जिदें सबसे मतलब लास्ट से उन्होंने शुरू की थी, पहला लास्ट से कम मतलब तीन लाख या कुछ थे, और इतने लोगों में से अब चालीस लाख लोगों तक बैठ सकते, ए, एक मस्जिद में चालीस लाख लोग रह सकते हैं। इतनी सारी जगह जो मस्जिद है वो मस्जिद में होती है, इतनी सारी जगह इस मस्जिद में होती है, पहले वाले मस्जिद में। तो माशाल्लाह क्या बात है। और इतने सारे लोग एक इकट्ठा होकर आ, साथ में नमाज़ पढ़ते हैं तो कितना अच्छा लगता होगा उनको गले मिलकर, ये गले भी मिलते हैं। मैंने देखा था टीवी में, तो रमज़ान ईद होता है तब मैंने देखा था कि ये गले वगैरह मिलते हैं, तो कितना अच्छा लगता है, सबसे प्यार से बातें करते हैं। ये बहुत अच्छा बहुत अच्छा मतलब त्योहार भी होता है। और ये मस्जिदें में मैंने पहली बार देखी है और ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी मस्जिदें थी जो मुझे आज ना सामने नहीं देखने को मिली तो क्या हुआ, मैंने ऑन मतलब मोबाइल में तो देख ली है ना, तो मुझे इससे ही बहुत बड़ा सुकून मिल रहा है कि मैंने ऐसे तो देख लिया आपकी वजह से। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आपको ये मस्जिदें कैसे लगी? तो अल्लाह का घर है तो सबको अच्छा ही लगा होगा। और आपको हमारा आ, मैंने ये देखने का मुझे मौका मिला तो मेरा नसीब भी बहुत अच्छा होगा कि मैंने आज ये भी देख लिया है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे नेक्स्ट वीडियो को भी देखना और कमेंट ज़रूर करना। तो तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, लाइक करना।